हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका My Pharma Tips YouTube channel पर। आज हम इस वीडियो में Ascovent capsule के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले हैं। Ascovent capsule का मेनली यूज अस्थमा की समस्या दूर करने में किया जाता है। आइए इस कैप्सूल के बारे में और अधिक विस्तार से जानते हैं। ये कैप्सूल कैसे काम करती है, क्या इस्तेमाल होती है, इस कैप्सूल की क्या बेनिफिट है, क्या साइड इफेक्ट है, इस कैप्सूल से जुड़े सभी सवाल के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। वेल फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटे से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही हेल्थ और मेडिसिन से जुड़े वीडियो लाते रहता हूं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल कंपनी की ये दस कैप्सूल की स्ट्रिप आपको मेडिकल स्टोर पर एक सौ सात रुपये में मिल जाएंगी। दोस्तों, बताई गई कीमत समय के साथ कम या ज़्यादा हो सकती है। बात करते इस कैप्सूल में मौजूद कंटेंट के बारे में। Ascovent capsule में एसिब्रोफाइलिन हंड्रेड एम जी यह कंटेंट समाविष्ट है। इसमें मौजूद एसिब्रोफाइलिन यह एक म्यूकोलाइटिक और ब्रोंकोडायलेटर ड्रग है। यह वायु मार्ग की मसल को तथा ढीली और पतली हो गई मसल को आराम देकर काम करता है, जिससे रोगी को सांस लेने में आसानी होती है। बात करते हैं इस कैप्सूल की यूजेस के बारे में। डॉक्टर इसे किन किन समस्याओं में इस्तेमाल करते हैं। इस कैप्सूल का मेनली यूज अस्थमा की समस्या दूर करने में किया जाता है। इसे सी ओ पी डी की समस्या दूर करने में भी डॉक्टर यूज़ करते हैं। सी ओ पी डी मतलब क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज। यह एक फेफड़ों से संबंधित समस्या होती है जिसमें रोगी को सांस लेने में परेशानी होती है। इस समस्या को दूर करने के लिए भी डॉक्टर इस कैप्सूल का इस्तेमाल करते हैं। इसे दमा, खांसी की समस्या दूर करने के लिए भी डॉक्टर यूज करते हैं। इस कैप्सूल के अन्य यूज जानने के लिए आप अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क कर सकते हैं। आपके डॉक्टर उनके अनुभव से इस कैप्सूल का इस्तेमाल अन्य समस्याओं को दूर करने के लिए भी यूज कर सकते हैं। बात करते हैं इस कैप्सूल के डोसेस के बारे में। आप अपनी समस्या अपने डॉक्टर को बताकर इस कैप्सूल का डोज उनसे निश्चित कर ले। इसे अपने मन से घर पर न ले। वयस्क व्यक्ति यानी एडल्ट ये कैप्सूल दिन में दो बार, सुबह एक बार और शाम को एक बार खाना खाने के बाद अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार ले सकते हैं। साइड इफेक्ट, इस कैप्सूल के इस्तेमाल से होने वाले दुष्परिणाम। अगर आपको इस कैप्सूल में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो आपको पता कि कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि आपको पता कि कुछ साइड इफेक्ट महसूस हो तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। इस कैप्सूल के इस्तेमाल से आपको मितली, उल्टी, सिर दर्द, अपचन, बेचैनी, पेट खराब होना, ये कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। प्रिकॉशन, इस कैप्सूल के यूज़ करते समय सावधानियां। अगर आपको इस कैप्सूल के इस्तेमाल से कोई साइड इफेक्ट होता है या फिर आपको इस कैप्सूल में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो आप इस कैप्सूल का यूज़ न करें। अगर आप पहले से कोई अन्य मेडिसिन ले रहे हो तो उसकी सूचना अपने डॉक्टर को अवश्य दें। इस वजह से इस कैप्सूल का ड्रग इंटरेक्शन या ओवरडोज होने की संभावना कम होती है। अगर आपको लीवर या फिर किडनी से जुड़ी कोई अन्य समस्या है तो उसकी सूचना भी अपने डॉक्टर को अवश्य दें। गर्भवती महिलाएं और स्तनपान करने वाली महिलाएं ये कैप्सूल यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। इस कैप्सूल के इस्तेमाल के पहले या इस्तेमाल के बाद अल्कोहल का प्रयोग न करें, इससे आपकी स्थिति बिगड़ सकती है। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और My Pharma Tips YouTube channel को सब्सक्राइब करें। उस चैनल पर आपको हमेशा मेडिसिन रिव्यूज मिलते रहेंगे। Thank you for watching this video.